नमस्कार, आज मैं अलग तरह का इडली लेकर के आई हूँ। आज मैं लाई हूँ चना इडली। तो देखिए कितना फ्लफी और अच्छा बना है और ये लाल चटनी के साथ, दही के चटनी के साथ खाइए। तो इसके लिए चार कटोरी चावल, एक कटोरी उड़द दाल, चार पाँच पानी से धो करके इसको पाँच से छः घंटे के लिए भिगो करके छोड़ दी हूँ। और उसके बाद इसको पीस करके पूरी रात के लिए छोड़ूँगी। न कम से कम आठ से दस घंटा इसको छोड़ना ही है। पूरी रात छोड़ेंगे तो और अच्छा है। देखिए इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट मैं बना ली हूँ और अब इसको रात भर के लिए छोड़ देती हूँ। इसके बाद एक इडली स्टैंड ले ली हूँ, उसमें दो गिलास पानी डाल करके चढ़ा दी गर्म होने के लिए। और इस इडली स्टैंड में थोड़ा थोड़ा रिफाइंड डाल के एक चम्मच पहले घोल डालूँगी और फिर नॉर्मल चना फ्राई जो होता है वो कर ली हूँ, भिंगा करके चना का प्याज और गरम मसाला डाल के सूखा बना करके एक चम्मच डाल दी घोल, फिर ऊपर से चना डाली और फिर एक चम्मच वो घोल डाल करके उसमें 12 से 15 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए छोड़ दिए। बनकर तैयार हो गया। फिर पानी के छींटा डाल करके चाकू या चम्मच से निकाल लिए तो इडली।